तो आज की हमारी इस ऑनलाइन क्लास के में पावर बीआई में हम बात करेंगे कि आउटलुक का मेल्स data या सेंड data का जो डेटाबेस है वो कैसे पावर बीआई में लाया जा सकता है। उससे पहले हम एक तरीका तो है जो कि हम Excel में करते हैं, लेकिन उससे पहले हम देखना चाहेंगे क्या पावर बीआई में कुछ ऐसा तरीका है या नहीं है गेट data. क्या सर?
बिल्कुल सर।
तब तक मेरा आउटलुक भी इसमें आप देख पा रहे हैं ऑल में, इसमें कहीं आउटलुक का जिक्र नहीं है ना, है सर?
नहीं है सर।
इसका मतलब कि हम डायरेक्टली देखिए आउटलुक में कहीं नहीं है, तो इसका मतलब ये है कि हम डायरेक्टली आउटलुक के मेल्स data को नहीं लेके आ सकते किसमें, पावर बीआई। तो कैसे लाएंगे? जैसे कि हमारे पास ये आउटलुक का data है और मुझे इस मेल का चाहिए आउटलुक का data, तो 15,000 समथिंग data है हमारे पास, ये पूरा data हमें चाहिए क्या? तो उसके लिए हम MS access को यूज करेंगे। MS access के अंदर ऐसा फीचर है कि हम आउटलुक की data को यूज कर सकें।
सर इसमें माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज ऑनलाइन है।
माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज है ना सर?
हाँ, माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज ऑनलाइन दिख रहा है मुझे।
हाँ, तो फिर बात यह है कि आउटलुक माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज तो अलग मेल सर्वर सर्विसेज हो गया, तो आपके पास माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज की मेल सर्विस होगी तभी ना।
Microsoft Exchange mail services provide करती है, जैसे जीमेल गूगल करती है ना, इस तरह।
हाँ हाँ हाँ, तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज है तो मेरे ख्याल से ये उसकी माइक्रोसॉफ्ट की अपनी भी होगी।
हाँ, तो माइक्रोसॉफ्ट की जो आईडी है, मेल आईडी है, उसको कर सकते हैं एक्सचेंज के जरिए। नहीं, यहाँ देखिए सिंपल है, हमें एक डेटाबेस में जाना है। डेटाबेस जाने के बाद यहाँ देखिए एक्सटर्नल data में आइए और यहाँ न्यू सोर्स पे जाइए, फ्रॉम फाइल आ गया, इसमें अदर सोर्सेज में आउटलुक फोल्डर दिख रहा है,
हम्म।
क्लिक। अब इसको अब नए टेबल में करना है या करंट टेबल में अटैच करना है या लिंक करना है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। ठीक है, मान लीजिए हमने लिंक कर दिया। उसके बाद आपके पास यहाँ पे मेल्स आ गए, मेल्स यहाँ पे हमारे एक्सचेंज माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक आ गया। इसमें कौन सी ईमेल आईडी की चाहिए, हमने चाहिए kumar@, इसका कौन सा इनबॉक्स चाहिए, इनबॉक्स में बहुत सारे फोल्डर्स हैं, कौन सा फोल्डर चाहिए वो फोल्डर आप सेलेक्ट कर लें। ठीक है, फिर नेक्स्ट एंड फिनिश। ये थोड़ा टाइम देगा अगर आपके पास बहुत ज्यादा मेल्स है तो।
सर हो जाएगा कनेक्ट डायरेक्ट सर,
किस हुआ
पावर बीआई से हो जाना चाहिए, हो जाएगा कनेक्ट डायरेक्ट।
कैसे?
माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज में जाके ना ये माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट का भी ऑप्शन देता है।
अब वही तो मैं आपको बता रहा हूँ, तो आपके पास माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट है
हाँ मेरे पास है, मैं हमारा office वाला है ना।
सबके पास। आपका कौन सा ईमेल आईडी क्लास में क्या है आपका? outlook.com है क्या?
नहीं नहीं, कंपनी nokia.com है।
हाँ, तो फिर आउटलुक कैसे कर लेंगे उससे कनेक्ट?
तो आउटलुक तो सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है, सर्विस प्रोवाइडर है ना सर, उसमें तो किसी भी जो कंपनी का वो आईडी क्रिएट का हो सकता है।
हाँ,
तो कंपनी का जो है वो आउटलुक पे ये मेरा हो गया, मेरे को इसमें दिखा रहा है calendar, mail, meeting request, people, task. मैं अगर मेल,
आपने ओके, हाँ, आपने इसका माइक्रोसॉफ्ट का आईडी लॉगिन किया होगा, जिस आईडी से आपका आउटलुक लॉगिन होगा।
बिल्कुल बिल्कुल मैंने सेम किया है और वो पावर बीआई से डायरेक्ट हो गया।
नहीं, आपने ईमेल आईडी कौन सी डाली? ईमेल आईडी अपनी कंपनी की ईमेल आईडी डाली है या अच्छा कंपनी की डाली है?
कंपनी की डाली है मैंने। हाँ मेरा कंपनी के, हाँ इसमें माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज में आ गए।
जैसे
और ऑल में नीचे जाके, ऑल में ही आ जाइए, ऑल में ही देखा था मैंने, नीचे आ जाइए थोड़ा सा, माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज, ये ऊपर माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज डाल दीजिए सर्च में, आ गया। माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज ऑनलाइन है, एक माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज होगा सर, दो आ रहे हैं ना, हाँ दोनों में से कोई भी ले सकते हो, एक ऑनलाइन या मैंने नीचे वाले से किया, नीचे वाले से हो गया कनेक्ट।
मेल बॉक्स एड्रेस पूछ रहा है
हाँ इसमें आप अपना नीचे नीचे एक माइक्रोसॉफ्ट ऑनलाइन भी आएगा, दो आ रहा होगा नीचे एक, उसमें आप टैब देखेंगे। अच्छा इसमें ईमेल एड्रेस डाल दीजिए जो भी आपका आउटलुक पे आपने कॉन्फ़िगर कर रखा है। ओके, अब ये नीचे माइक्रोसॉफ्ट अगर अकाउंट है तो माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट पर क्लिक करके साइन इन कर दीजिए बस नीचे उसके।
यहाँ। हाँ, तो माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट होना चाहिए ना, जैसे कि नहीं समझे, ये माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट होना चाहिए। और प्रॉब्लम क्या होती है कंपनी में, चलो आपको पता है अपना माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट कौन सा है, लेकिन कंपनीज में बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनके पास एक्सेस नहीं होता है, मेल आईडी का पासवर्ड तक का एक्सेस नहीं होता है,
हाँ वो चीज है,
समझिए ना।
वो हो सकता है, वो एक डिफरेंट चीज है एक्सेस वाला।
हाँ, ये तो जैसे कि आउटलुक को हम कॉन्फ़िगर करते हैं, सिर्फ पासवर्ड डालेंगे फिर इसके आगे।
इसमें आप अपना पासवर्ड डालिए एक बार, ये ले लेगा, क्योंकि मेरी सारी मेल्स आ गई। फोल्डर पाथ मैं ये देख रहा हूँ, इनबॉक्स, इनबॉक्स मेरा पूरा आ गया,
नहीं, मेरा नहीं आया।
आपका नहीं आया।
उसके लिए मैंने ये सुविधा बताया आपको, ये दिखा सर, यहाँ देखिए सर, हमने Excel में आउटलुक का data उठा लिया।
हम्म हम्म
आउटलुक का जो पीएसटी होती है ना, ये आ गई, वो भी एक data फॉर्मेट में, जिससे कि इंप्रेशन इंपॉर्टेंस क्या है, अगर हाई इंपॉर्टेंस है तो 2 होगा, नॉर्मल है तो 1 होगा।
हम्म
आइकन कौन सा है, priority, high priority, low priority, subject कौन सा है, कहाँ से आया, किसको मैसेज भेजा गया, सेंडर नेम क्या है, सीसी में कौन सा है, टू में कौन है, बीसीसी में कौन है, रिसीव्ड किस डेट को हुआ, दिख रहा है आपको सर
हम्म
किस डेट के हुआ, मैसेज के साइज क्या है, कंटेंट क्या है, उसके अंदर जो मैसेज में लिखा हुआ है वो कंटेंट क्या है,
हम्म
उसके बाद कब क्रिएट की गई है, कब मॉडिफाई की गई है, सब्जेक्ट के आगे री तो नहीं, रिप्लाई तो नहीं है, दिख रहा है आपको सर।
हम्म
उसके बाद यहाँ पे अटैचमेंट कितना है, 1 2 दिखेगा आपको। नॉर्मलाइज मतलब नॉर्मलाइज क्या है, मतलब इसका नॉर्मलाइजेशन क्या है, ऑब्जेक्ट टाइप कौन सा है, यूजर एंट्री, ये पूरा किसमें दे दिया, एक्सेस के अंदर में दे दिया। एक्सेस के अंदर में दे दिया आपको, तो आप क्या करें, इसको पावर बीआई में तो ला ही सकते हैं ना,
हम्म।
क्या
बिल्कुल सर।
पावर बीआई में लाइए और इसका इतना यूज कर लीजिए, और इस पे जो भी अपडेट आपका data बनाना है वो बना सकते हैं। एकता जी समझ में आया आपको? तो MS access के थ्रू, MS access के थ्रू आप लेके आ सकते हैं अपना आउटलुक की data को, ठीक है।
Yes sir.
और लाइव कनेक्टेड है, मेरा ये लाइव कनेक्टेड है, तो जैसे ही मैं आउटलुक को ईमेल आएगा, मेरा एक्सेस अपडेट होगा, और जैसे एक्सेस अपडेट होगा हमारा पावर बीआई भी अपडेट हो जाएगा, ठीक है।
Okay sir.
समझ आया सर?
बिल्कुल सर।
आ गया। अब लोड एंड ट्रांसपोज में कोई कॉलम नहीं चाहते हैं तो आप ट्रांसफॉर्म में चले जाइए, मुझे कॉलम्स नहीं चाहिए, इसमें बहुत सारे फालतू कॉलम्स भी है ना सर,
बिल्कुल।
तो कुछ कॉलम्स को आप डिलीट करना चाहते हो, रिमूव करना चाहते हो, तो ये अपनी पावर क्यूरी में आके कर सकते हैं। एडिट एंड ट्रांसपोज पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे आ जाइए। जैसे मुझे इम्पोर्टेंस नहीं चाहिए तो राइट क्लिक किया एंड हमने रिमूव, ओके। आइकन भी नहीं चाहिए तो भी आप रिमूव कर सकते हैं।
मैनेज पैरामीटर्स में जाके भी होता ना वो, जो जो कॉलम चाहिए वो लेने के लिए।
हाँ वो तो है ही, लेकिन मैंने डायरेक्ट यहाँ से डिलीट करने की कोशिश की थी। एक मिनट, ये कुछ हो गया इसमें, थोड़ा सा लेता हूँ जाइए। तो यहाँ से भी राइट क्लिक करके रिमूव किया जा सकता था, इसका यूज कर लीजिएगा, ठीक है सर। और मैं इसमें से आपको ये जो है ये पाथ जो है, पाथ हम लोगों का, मैं आपके ग्रुप में भेज देता हूँ। मुझे इसमें से कोई एक डैशबोर्ड आप लोग बना के भेजिए, कोई एक डैशबोर्ड, ठीक है।
Okay sir.
उसका data है सर उसमें।
data नहीं है सर, data अपने हिसाब से बना लीजिएगा। ये डैशबोर्ड की डिजाइन है, इसको बनाइए। फिर कल हम आप पावर क्यूरी की तरफ चलते हैं। आपकी पावर बीआई की कुछ ही क्लासेस बची हुई है, उसके बाद हम प्रोजेक्ट्स के बारे में डिस्कस करेंगे। जो फॉर्मूले छूट गए हैं, जो मैं नहीं कराया है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे।